हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं मशीन इनपुट पे लेक्चर टू डिस्कस करने वाला हूँ। प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको टाइप्स बताया था, मशीन इनपुट होता क्या है उसके बारे में डिस्कशन हुआ था और हम लोगों ने शिफ्टिंग के बारे में स्टार्ट करा था। तो आज के पार्ट में हम स्टार्ट करेंगे अरेंजमेंट के ऊपर, और अरेंजमेंट और शिफ्टिंग में डिफरेंस कहाँ से होता है ये मैंने आपको बता रखा है कि जिसके आखिरी में एंड सो ऑन लिखा हो वो शिफ्टिंग होगा, जिसके आखिरी में एंड लिखा हो वो अरेंजमेंट होगा। तो आज हमें अरेंजमेंट पे डिस्कशन करना है। अब अरेंजमेंट के दो टाइप होते हैं, एक होता है फिक्सिंग और एक होता है शफलिंग। अब कैसे आइडेंटिफाई हुआ फिक्सिंग कौन होता है, शफलिंग कौन होता है, तो उसको वन बाय वन हमें सीखना है। देखिए फिक्सिंग और शफलिंग में आप क्वेश्चन देखकर ही पहचान कर लेंगे कि क्वेश्चन फिक्सिंग का है कि क्वेश्चन शफलिंग का है, और उनको कैसे सॉल्व करते हैं उनको वन बाय वन हम सीखेंगे आज की क्लास में। तो जल्दी से शुरू करते हैं आज की क्लास। अब देखिए आपके सामने जो बेसिक अरेंजमेंट का मेथड बताया गया है कि अल्फाबेट्स अगर हैं तो डिक्शनरी ऑर्डर में हो सकता है, इंक्रीजिंग हो सकता है, डिक्रीजिंग हो सकता है, वॉवल कॉन्सोनेंट हो सकता है, लेटर इन द वर्ड हो सकता है। Letter in the word that means कि अगर कैन वर्ड है तो कैन में तीन लेटर है, देन में चार लेटर है, इस तरह से नंबर ऑफ लेटर्स की बात हो सकती है। नेक्स्ट पार्ट में आता है नंबर। नंबर में देखिए असेंडिंग है, डिसेंडिंग है, इवन नंबर है, ऑड नंबर है, इनके अकॉर्डिंग हो सकता है। एक और भी ध्यान रखिएगा, प्राइम नंबर के अकॉर्डिंग भी बनाया जा सकता है लॉजिक को। तो आपको अल्फाबेट और नंबर में कैसा लॉजिक होगा ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। तो आई होप यहाँ तक सारी चीजें क्लियर हैं। हम आज की क्लास में जल्दी से स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला आपके सामने क्वेश्चन लाए जिसका नाम देखिए सामने लिखा है फिक्सिंग। अब सबसे पहले ये जानते हैं इस क्वेश्चन से कि फिक्सिंग एक्चुअल में होती क्या है, बहुत ध्यान समझिएगा। देखिए कैसे पता चलेगा फिक्सिंग क्वेश्चन है। देखिए सबसे लास्ट में आपको ये देखना है कि क्या इसके लास्ट में लिखा है as per the rule followed in the following question the appropriate step for the given input, ये बात मेंशन है। और सिक्स के बाद खत्म हो गया स्टेप्स पूरे। अब नोटिस करिएगा हमें कैसे पता चलेगा कि ये फिक्सिंग है कि शफलिंग है, ये बात कैसे आइडेंटिफाई होगी। देखिए 23 यहां पर आया, आई होप समझ में आ रहा हो, 23 यहां से आ गया, फिर देखिए 51 अंदर, फिर 4 अंदर, 31 यहां, स्टार यहां, न्यू इधर, 47 इधर, होम इधर, और 23 ने अपने आप को क्या कर लिया, फिक्स। नोटिस करिए दैट्स कॉल्ड अ फिक्सिंग। 23 आया, उसने अपने आप को फिक्स कर लिया। फिर अगले स्टेप में देखिए यहाँ पे स्टार आया, 51 आगे भाग गया, तो स्टार ने अपने आप को फिक्स कर लिया। ध्यान से देखिए, तो आई होप समझ में आ रहा होगा कैसे पता चल रहा है कि फिक्सिंग होती क्या है। जो एलिमेंट अपने स्टेप में मूव कर रहा है वो अपने आप को उस पोजीशन पे फिक्स कर ले रहा है कि सबसे पहले 23 आया तो फिक्स हो गया, फिर स्टार आया तो उसने फिक्स कर लिया, फिर कौन 31 आया, 31 ने फिक्स कर लिया अपने आप को। फिर अगले स्टेप में अगर आप देखें तो 4 आया, उसने अपने आप को फिक्स कर लिया। फिर नेक्स्ट स्टेप में 47 आया, फिर फिक्स हो गया, और नेक्स्ट स्टेप में न्यू, और ये 51 और होम बाय डिफॉल्टर सेट हुए। अब एक चीज समझनी है कि 23, 31, 47, 51 ये कैसे हुआ। नोटिस के सबसे छोटा नंबर कौन है, 23, फिर कौन है 31, फिर कौन है 47, फिर कौन है 51। तो नंबर्स का लॉजिक ये क्लियर हो गया कि असेंडिंग इन नंबर हुआ है। अब अल्फाबेट में देखें तो पहले एस आया, फिर पी आया, फिर एन आया, फिर एच आया, तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर को इंडिकेट कर रहा है। तो एक नंबर छोटा और अल्फाबेट बड़ा लिया गया। बड़े अल्फाबेट में नोटिस करिए, सबसे पहले एस, फिर पी, फिर एन, फिर एच को नोटिस करा गया है। तो ये चीज क्लियर हो गई होगी कि लॉजिक क्या है। अब इसके ऊपर आपको क्वेश्चन दिया जाता है और सॉल्व करना है। लेकिन अभी हम सिर्फ फिक्सिंग के बारे में जान रहे थे तो हम क्वेश्चन इसके ऊपर नहीं पूछेंगे आपसे, लेकिन आपने ये समझ लिया कि फिक्सिंग होती क्या है। तो आई होप समझ में आ गया होगा। ये इसी का एक्सप्लेनेशन चार्ट आपने देख लिया होगा। नेक्स्ट पार्ट आपके सामने आने जा रहा है जिसमें शफलिंग के बारे में बताया जाएगा। देखिए फिक्सिंग और शफलिंग में बहुत माइनर सा डिफरेंस है, बहुत ध्यान से देखिएगा। अब देखिए शफलिंग क्या होती है। देखिए यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे ऐड आया, ऐड ने अपने आप को फिक्स नहीं करा, यहाँ पे मूव करा दिया। ध्यान से देखिए और नोटिस करिएगा कि ये जो ऐड अपनी जगह से गया, राइट साइड में गया, ये लेफ्ट में भी आ सकता था। तो ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है कि शफलिंग राइट साइड में ही हो, लेफ्ट में नहीं होती, दोनों साइड में शफलिंग हो सकती है, ध्यान रखिएगा। बस इस बात को ध्यान रखिए कि जो जिस पोजीशन पे जा रहा है वो अपनी पोजीशन को होल्ड नहीं करेगा। अगर होल्ड कर रहा है तो वो फिक्सिंग कहलाएगी और होल्ड नहीं कराएगा तो वो शफलिंग कहलाती है। जैसे ऐड अपनी पोजीशन पे यहाँ पे गया, लेकिन ये अपने आप को फिक्स नहीं कर रहा है, इसने आपको मूव कर दिया। फिर देखिए अगले स्टेप में यहाँ पर आया तेरह, कैसे? देखिए तेरह उठकर यहाँ चला गया और इसने ऐड को अंदर मूव करा दिया। अगर आप ध्यान से देखें तो अगले स्टेप में कौन आया? मल्टी आया, इसने ऐड और तेरह को अंदर मूव कर दिया। फिर नेक्स्ट स्टेप में अगर हम ध्यान से देखें तो ट्वेंटी सेवन आया और इसने इन चारों को मूव कर दिया। नेक्स्ट स्टेप में देखिए ट्रैक्ट आया और फिर अगले स्टेप में नाइंटी फोर आया और इस तरह से लास्ट स्टेप आपका सामने बन गया। तो आई होप समझ में आया होगा कि क्या हुआ। अब देखिए सबसे पहले ऐड आया, क्यों आया? सबसे छोटा अल्फाबेट है। फिर थर्टीन आया, फिर मल्टी आया, फिर ट्वेंटी सेवन आया, फिर ट्रैक्ट आया, फिर नाइंटी फोर आया। तो ये इंडिकेशन है कि अल्फाबेट छोटा, नंबर छोटा, और उसके अकॉर्डिंग आपको शफलिंग बनानी है। तो ये एग्जाम्पल आपको बना बनाया दिया जाएगा और जैसा इसमें हुआ है सेम उसी पैटर्न पर आपको अगले क्वेश्चन को करना होगा। तो आई होप यहाँ तक सारी चीजें वन बाय वन क्लियर हो गई होंगी। हम आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, देखते हैं अगला पार्ट कौन सा होने जा रहा है। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, ये इसका एक्सप्लेनेशन पार्ट हो गया। अब नोटिस करिए आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है। सबसे पहले एग्जाम्पल को हम क्या कर रहे हैं, एनालाइज करना है, और जैसे एनालिसिस कंप्लीट होगी इसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसको सेम इसी पैटर्न पर आपको सॉल्व करना है। अब सबसे पहले एनालिसिस में ये जानना है कि क्वेश्चन अरेंजमेंट का है कि शिफ्टिंग का है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है fourth is the last step, that means arrangement है। अब अरेंजमेंट के अंदर भी दो टाइप्स आते हैं, एक फिक्सिंग आता है, एक शफलिंग आता है। तो हमें ये जानना है कि पहले फिक्सिंग का क्वेश्चन है कि शफलिंग का है। तो बहुत ध्यान समझिएगा। देखिए एन यहाँ पर उठकर आ रहा है और वो अपने आप को फिक्स कर रहा है, तो एन अपने आप को फिक्स कर रहा है। फिर नोटिस करिए ईयर आगे चला गया पहले स्टेप में, फिर नॉट आगे, फिर बॉक्स और फिर नोज, डबल ए जेड और नो एज इट इज है, कोई चेंज नहीं हुआ। तो आई होप समझ में आएगा कि पहले स्टेप में एन आया, उसने अपने आप को फिक्स करा और फिर सारे स्टेप्स में आगे मूव कर गया। अब स्टेप नंबर टू में देखते हैं कि क्या चेंज हुआ। स्टेप नंबर टू में अगर आप ध्यान से देखें तो double E R as it is है, और यहाँ पे चेंजेस क्या हुआ, डबल ए जेड में हुआ है। देखिए डबल ए जेड उठकर आगे आया, उसने अपने आप को यहाँ पे रखा और फिर नॉट, बॉक्स, नोज और नो ये आगे मूव कर गए और इसने डबल ए जेड ने अपने आप को फिक्स कर लिया, इसीलिए इसको बोला जाता है फिक्सिंग। तो दोनों ही पार्ट में आप देख चुके हैं फिक्सिंग हो रहा है, लेकिन अभी भी इस बात का फैसला आपको करना बाकी है कि इनका एन आया, ईयर आया, डबल ए जेड आया, इसके पीछे लॉजिक क्या है, इसको हम लास्ट में आपको बताएंगे एक्चुअल में हुआ क्या है। फिर अगले स्टेप, थर्ड स्टेप में आते हैं, देखिए यहाँ पे नो आया, जैसे ही नो आया उठकर तो नॉट आगे मूव करा, बॉक्स आगे और नोज आगे चला गया। लास्ट स्टेप में यहाँ पे कौन आया, बॉक्स आया, जैसे ही बॉक्स आएगा नॉट आगे और आपका नोज लास्ट में as it is by defaulter set हो गए। अब क्वेश्चन मार्क ये क्रिएट होता है कि एन, ईयर, अगर मैं अल्फाबेटिकली भी लेता हूं तो सबसे पहले ए आना चाहिए था, फिर ए आना चाहिए था, यहाँ तो ई आ रहा है तो अल्फाबेटिकल तो हुआ नहीं है। नंबर ऑफ एलिमेंट को अगर मैं फोकस करूंगा तो यहाँ दो एलिमेंट है, यहाँ भी दो एलिमेंट होने, तो नो को पहले आना चाहिए था, नंबर ऑफ एलिमेंट भी नहीं हो रहा है। तो जब ये दोनों चीजें आपको नहीं मिल रही हैं तो आपको काम ये करना चाहिए कि आपको इन वैल्यूज को ऐड करना चाहिए। जैसे ए की वैल्यू वन होती है और एन की वैल्यू फोर्टीन होती है। आई होप आपने ये अल्फाबेटिकल में पढ़ा होगा। तो नोटिस करिए इनको जब मैं ऐड करूंगा तो वैल्यू कितनी आती है, फिफ्टीन। अब ई की वैल्यू फाइव होती है, ए की वैल्यू वन होती है, आर की वैल्यू अट्ठारह होती है। जब मैं इनको ऐड करता हूं तो देखिए एटीन और वन, नाइनटीन और फाइव, दैट्स कॉल्ड ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर आ रहा है। आई होप समझ में आ रहा होगा कि देखिए नंबर ऑफ वैल्यू को ऐड करने में पंद्रह आ रहा है, फिर चौबीस आ रहा है। नेक्स्ट देखते हैं क्या आ रहा है। देखिए ए की वैल्यू वन, फिर वन, फिर twenty six, that's called add करने पे ट्वेंटी एट आएगा। नेक्स्ट वैल्यू देखते हैं, फिफ्टीन और फोर्टीन, एन की वैल्यू फोर्टीन होती है और ओ की वैल्यू फिफ्टीन होती है। जैसे ही हम दोनों को ऐड करेंगे वैल्यू कितनी आती है, ट्वेंटी नाइन। आई होप क्लियर हो रहा होगा। फिर नेक्स्ट पार्ट में आते हैं, देखिए ट्वेंटी फोर एक्स की वैल्यू होती है, फिर टू और फिफ्टीन, सबको ऐड करते हैं तो twenty four plus two that's called twenty six, twenty six plus fifteen that's called thirty one, forty one. तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, फोर्टी वन। यहां तक क्लियर है। अब देखिए सारी वैल्यू असेंडिंग में आ रही है, क्योंकि बॉक्स में जब हम ऐड कर रहे हैं तो उन सब वैल्यू से समझ में आ रहा है कि असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हुआ है। उनकी वैल्यूज को ऐड करने के बाद जो रिजल्ट आ रहा है उसको असेंडिंग में अरेंज करा गया। फिर लास्ट में आता है नॉट। अब नोटिस करिए नॉट और नोज को भी ऐड कर लेते हैं, तो जैसे ही ऐड करेंगे देखिए ट्वेंटी और फिफ्टीन दैट्स कॉल्ड थर्टी फाइव, थर्टी फाइव यहीं पर हो गया। थर्टी फाइव में अगर हम फोर्टीन ऐड करेंगे दैट्स कॉल्ड फोर्टी नाइन, तो ये वैल्यू आ जाएगी फोर्टी नाइन। अब लास्ट एंड फाइनल उसको भी ऐड कर लेते हैं। देखिए fourteen plus fifteen that's called twenty nine, twenty nine में अगर हम फाइव ऐड करेंगे दैट्स कॉल्ड थर्टी फोर, और थर्टी फोर में अगर हम ट्वेंटी ऐड कर ले, देखिए नाइनटीन है लेकिन हम ट्वेंटी ऐड कर लेते हैं, तो थर्टी फोर में ट्वेंटी ऐड करेंगे फिफ्टी फोर, एक कम कर लेते हैं दैट्स कॉल्ड फिफ्टी थ्री, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी फिफ्टी थ्री। तो आई होप समझ में आ चुका होगा आपको लॉजिक किस हिसाब से बनाया गया कि उनकी वैल्यू को ऐड करने के बाद असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करा गया है fifteen, twenty four, twenty eight, twenty nine, forty one, forty nine, fifty three.
तो ये चीज क्लियर हो गई होगी कि कैसे सॉल्व करा गया। अब इसका शॉर्टकट क्या है, अब इसको कैसे और इजी करा जा सकता है, इस बात को मैं समझाता हूं। नोटिस करिए, अगर इसको स्टेप बाय स्टेप बनाया जाए, स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3, स्टेप 4, अगर मैं सॉल्व करूं तो बहुत लेंथी हो जाता है। लेकिन इसको डायरेक्ट कैसे सॉल्व करते हैं, इसका बहुत जबरदस्त शॉर्टकट है, इस बात को समझाते हैं। देखिए आपके सामने मैं इनपुट लिख रहा हूं, बहुत ध्यान से देखिएगा, उनकी वैल्यूज मैं लिख दूंगा। जैसे आपकी ईयर की जो वैल्यू आई थी वो कितनी आई थी, 24 आई थी, मैंने नोट कर दिया। देखिए सबसे पहले ईयर है तो मैंने 24 लिख दिया। फिर नॉट की वैल्यू कितनी आई थी, 49 आई थी, नोटिस करिए मैंने नॉट लिख दिया 49। फिर बॉक्स की वैल्यू कितनी आई थी, 41 आई थी, मैंने नोट कर दिया। फिर एन की वैल्यू कितनी आई थी, 15, नोटिस करिए 15। तो उसके बाद कौन था, एन ओ एस ई नोज था, 53 था, ये भी लिख दिया, नोटिस करिए। फिर डबल ए जेड है, डबल ए जेड की वैल्यू कितनी, 28, मेंशन कर दिया। और लास्ट में नो, नो की वैल्यू कितनी है आपके सामने, 29, लिख दिया। अब इसको डायरेक्ट कैसे सॉल्व करते हैं, इसका शॉर्टकट मैं सिखाने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से देखिएगा। हम इसको नंबरिंग मेथड सॉल्व करेंगे। देखिए आप सभी को पता है सबसे छोटा नंबर कौन सा है, 15, तो हमें इसको पिक करना है, तो उसको नंबर दिया 1। क्या नंबर दिया, 1 देंगे हम इसको। ऐसा क्यों? क्योंकि सबसे पहले 15 आना है, क्योंकि ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करा गया है। 15 सबसे पहले 1। अब 15 से बड़ा कौन है, नोटिस करिए 24। अब नोटिस करिए 24 को मिलना चाहिए था 2, लेकिन 2 नहीं मिलेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जिसके पहले कोई ना हो उसको लेटेस्ट नंबर का प्लस साइन दिया जाता है। मैंने क्या बोला, बहुत ध्यान समझिएगा, जिसके पहले कोई ना हो उसको लेटेस्ट नंबर का प्लस साइन देना है। अब देखिए 24 के पहले कोई नहीं है तो ये बाय डिफॉल्टर है, और अगर ये बाय डिफॉल्टर है तो इसको हम 1 प्लस देंगे, ना कि 2। ये नंबरिंग करने का शॉर्टकट मैं आपको बता रहा हूं। यहाँ पे 1 लिखा, यहाँ पे 1 प्लस लिखा। अब नोटिस करिएगा 24 को मिल गया 1 प्लस, 1 प्लस मिल गया। अब नेक्स्ट जो 24 से बड़ा होगा वो होगा 28। अब 28 को हमें थर्ड कैटेगरी में पिक करना है, लेकिन नोटिस करिए 1 आया, 1 प्लस आया। अब देखिए 28 की बारी आई। अब 28 के पहले बहुत सारे देखिए 53 है, 41 है, 49 है, ये अभी वैकेंट है, इसलिए हम इसको नया नंबर देंगे। नया नंबर क्या देंगे, 2। क्यों ऐसा कर रहे हैं? जिसके पहले कोई होगा उसको नया नंबर, जिसके पहले कोई नहीं होगा उसको लेटेस्ट नंबर का प्लस साइन देना है। बस इतना ध्यान रखना है आपको। जिसके पहले कोई है उसको क्या करना है, नया नंबर, और जिसके पहले कोई नहीं है उसको लेटेस्ट नंबर का प्लस साइन देना है। अब नोटिस करिए 28 के पहले बहुत सारे लोग हैं, इसलिए नया नंबर। अब बारी आई 29 की, तो 29 को हम क्या देंगे, थर्ड देंगे। नोटिस करिए 3 दे दिया। अब इसके बाद किसकी बारी आती है, नेक्स्ट देखते हैं। नोटिस करिए 41 और 49 और 53 में सबसे छोटा कौन है, 41। 41 से पहले नोटिस करिए 49 है, इसीलिए इसको भी हम नया नंबर कोड करेंगे, दैट्स कॉल्ड 4। अब इसके बाद बारी किसकी आएगी, 49 की। अब देखिए 49 के पहले कोई नहीं है। कई बार स्टूडेंट कहता है कि सर 24 है, 24 जा चुका, 49 के पहले कोई नहीं है, इसलिए इसको लेटेस्ट नंबर का प्लस साइन देंगे 4 प्लस।
और लास्ट में हमारे पास क्या आ रहा है? 53, तो 53 से पहले भी कोई नहीं है, तो लेटेस्ट नंबर हमारा चल रहा है 4 प्लस, तो इसको देंगे 4 डबल प्लस। तो आई होप समझ में आया होगा कि किस तरह से नंबरिंग करते हैं, और इस नंबरिंग से होगा क्या कि आपका एक ही लाइन में पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो आई होप समझ में आया होगा कि कैसे नंबरिंग करते हैं। अब अगर आप मुझसे पूछोगे कि थर्ड स्टेप में राइट से तीसरा कौन है, तो मैं ओरल बता सकता हूँ। कैसे बता सकता हूँ? देखिए थर्ड स्टेप में राइट से पहला ये होगा, दूसरा ये होगा, तीसरा ये होगा, 49 आएगा। थर्ड स्टेप में राइट से तीसरा 49 आएगा। कि कैसे मैंने करा, नोटिस करिए, आप यहाँ चेक भी कर सकते हैं। थर्ड स्टेप में राइट से तीसरा आपके सामने 1 2 3 ये आएगा नॉट, और नॉट की वैल्यू हम लोगों ने कितनी रखी थी, 49। देखिए 49 मैच कर रहा है। अब ये डायरेक्ट कैसे करा था इस बात को समझाते हैं, देखिए बहुत ध्यान समझिएगा। अगर आपसे बोला जा रहा है सेकंड स्टेप लिखिए, कितना सेकंड स्टेप, तो यहाँ पे 1 आएगा, फिर 1 प्लस आएगा, फिर 2 आएगा, बस। क्यों? क्योंकि सेकंड स्टेप में आपको सिर्फ 2 तक की बैलेंसिंग करनी है, 2 के बाद वाले एलिमेंट को आपको बैलेंस सेकंड स्टेप में नहीं करना है, इस बात को ध्यान रखना है। इसके बाद करना क्या होता है, देखिए 1 प्लस आ गया, 4 प्लस आया नहीं आया तो 4 प्लस यहां आएगा, फिर 4 यहां आएगा, 1 जा चुका, 4 डबल प्लस यहां पर आएगा, 2 जा चुका, 3 यहां पर आएगा। तो कई बार स्टूडेंट कहता है कि सर हमने 3 नहीं बैलेंस करा। देखिए अगर हम 3 को बैलेंस कर देंगे तो वो तो थर्ड स्टेप बन जाएगा। अगर आपसे सेकंड स्टेप पूछा जा रहा है तो आप सिर्फ 2 तक की बैलेंसिंग करेंगे, और अगर यही चीज थर्ड स्टेप पूछी जाती तो डिफरेंस क्या हो जाता। नोटिस करिए, अगर मैं थर्ड स्टेप लिखना चाहूं तो 1 आएगा, 1 प्लस आएगा, 2 आएगा, और उसके बाद कौन आएगा, 3 भी आएगा। ये 3 एलिमेंट आने ही आने, 1, 2 और 3 आने ही आने, लेकिन 1 प्लस जो है वो 1 और 2 के बीच में आएगा, क्योंकि ये बाय डिफॉल्टर हमारे सामने एडजस्ट हुआ है। अब इसके बाद जो एलिमेंट बच गए that's called 4 plus, 4, 4 double plus, notice करिए 4 डबल प्लस, इनको हम बैलेंस नहीं करेंगे, क्योंकि 4 प्लस 4 और 4 डबल प्लस में पहले 4 आना चाहिए, उसके बाद 4 प्लस और 4 डबल प्लस आना चाहिए, लेकिन उनको बैलेंस अगर मैंने कर दिया तो वो फोर्थ स्टेप बन जाएगा, ना कि थर्ड स्टेप। तो आई होप समझ में आया होगा कि एक्चुअल में कैसे करा जाता है क्वेश्चंस को। अब इसके ऊपर एग्जामिनर आपसे एक क्वेश्चन पूछेगा जिसको आपको सॉल्व करना है। तो यहां तक लॉजिक आप देख सकते हैं, sum of the letter value arrange in ascending order, ये लॉजिक हुआ है। अब आपके सामने क्वेश्चन आ रहा है, बहुत ध्यान से देखिए, क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। अब हमें करना क्या है, सबसे पहले यहां पर वैल्यूज को ऐड करना है। तो सबसे पहले वैल्यूज ऐड करते हैं। देखिए 15 plus 15 that's called 30, plus 20 that's called 50। 50 में अगर मैं 12 ऐड करूं तो 62 हो जाएगा, तो ये तो 62 हो गया। नेक्स्ट वैल्यू देखते हैं, देखिए 14 में 2 ऐड करें 16 हो जाएगा। फिर यहाँ पर आते हैं, देखिए 16 में 1 ऐड करेंगे दैट्स कॉल्ड 17 हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आएगा 20 plus 5 that's called 25। Next आते हैं, अब देखिए 19 plus 8 that's called 27, 27 plus 8 that's called 35, तो 35 हो जाएगा। फिर नेक्स्ट में आते हैं तो 12 plus 3 that's called 15, 12 plus 3 that's called 15। अब देखिए वन बाय वन हमें मैच करना है, तो वन बाय वन हम इसकी नंबरिंग करेंगे। कैसे करेंगे बहुत ध्यान से देखिएगा, ये इनपुट है। अब देखिए इसमें सबसे छोटी वैल्यू किसकी है, आप सबके सामने 15, सबसे छोटा कौन है 15, तो सबसे पहले कौन आएगा, लैब आएगा।
नोटिस करिए नंबर वन दे दिया मैंने। यहाँ पे पूछा गया है how many step required to complete the above arrangement, मतलब इसमें टोटल कितने स्टेप्स बनेंगे। तो मैं नंबरिंग करने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान देंगे। सबसे पहले 15 आया, 15 के बाद कौन आएगा, 16, इसको नंबर 2 दे देंगे। अब देखिए 16 को 1 प्लस क्यों नहीं दिया, ऐसा क्यों? क्योंकि इसके पहले 62 है और अगर 62 हमारे पास अवेलेबल है तो उसको नया नंबर देना याद रखेगा। 62 क्या नया नंबर। अब बारी आई 17 की, तो 17 को 3 दे देंगे। फिर बारी आई 25 की, तो इसको 4 देंगे। फिर बारी आई एस डबल एच की, 5 देंगे। अब जब बारी आई 62 की, तो क्या हम 6 देंगे? नहीं, हम क्या देंगे, 5 प्लस, क्योंकि 62 के पहले कोई नहीं है। अब नोटिस करिए जिसके पहले कोई नहीं होगा उसको प्लस साइन देना है, बस इस बात को ध्यान रखना है आपको। तो नोटिस के 62 के पहले कोई नहीं है, प्लस दे दिया। जैसे ही हम देंगे तो हमसे पूछा गया हाउ मेनी स्टेप्स, तो कितने स्टेप्स की रिक्वायरमेंट आई, 5। 5 is the right answer. Question आपके हाथ में है। तो आई होप समझ में आया होगा कि कैसे क्वेश्चन को बैलेंस करा और कितनी आसानी से हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। चलिए आई होप क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा होने जा रहा है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने आ चुका है, बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए कई बार स्टूडेंट क्वेश्चन देख के डर जाता है, उसको लगता है बहुत बड़ा क्वेश्चन आ गया, हम सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए पहली चीज तो इसको नोट नहीं करना है आपको एग्जाम में, आपको सिर्फ लॉजिक पे आइडेंटिफाई करना है। बहुत ध्यान से देखिए लॉजिक हुआ क्या है। देखिए आपके सामने अगर देखें तो 52 आया, देखिए स्टेप नंबर 1 में 52 आया, 52 अपने आप को फिक्स कर रहा है, बहुत ध्यान से देखिए, देख लिया 52 दैट को फिक्सिंग हो रहा है। अब देखिए आपके सामने सिक्वेंशियल आगे चला गया, फिर 35, फिर इंडिको, फिर एट, फिर 83, फिर डिक्शनरी, फिर आपके सामने देखिए 52 आना था लेकिन 52 ये जा चुका है लेफ्ट में। फिर देखिए ट्यूनर, फिर 63, प्रिपेयर, 48, 59, कोई चेंज नहीं हुआ। अब देखिए स्टेप नंबर 1 अगर आपने बहुत अच्छे से जज कर लिया तो स्टेप नंबर 2 को बहुत आसानी से पकड़ा जा सकता है। देखिए यहाँ पे डिक्शनरी आ रहा है, वो भी अपने आप को फिक्स कर रहा है, फिर 35 आ रहा है, वो भी फिक्स कर रहा है, फिर देखिए प्रिपेयर आ रहा है, वो भी फिक्स कर रहा है, फिर 63 आ रहा है, वो भी फिक्स कर रहा है, फिर देखिए 8 आ रहा है, वो भी फिक्स कर रहा है, नेक्स्ट में 83 आ रहा है, वो भी फिक्स कर रहा है। फिर देखिए सिक्वेंशियल ये बाय डिफॉल्टर सेट हुआ है, इसलिए 48 आया। यही सबसे बड़ा मेन है बाय डिफॉल्टर। ऐसा होता क्या है, देखिए 83 के बाद बारी आई सिक्वेंशियल की, लेकिन जब वो पहले से बैलेंस है तो आपको नंबर पिक करना है, ध्यान रखिए। मतलब उसी स्टेप में दो वेरिएबल पिक होंगे, एक सिक्वेंशियल तो आया ही आया, साथ में एक नंबर भी आएगा तो 48 आया, ध्यान रखना है। और जैसे ही 48 आया देखिए अपने आप को फिक्स कर लिया, फिर देखिए ट्यूनर आया उसने फिक्स कर लिया, फिर अगले स्टेप में 59 आया उसने भी अपने आप को फिक्स कर लिया। तो ये और लास्ट में इंडिको बच गया तो इंडिको बाय डिफॉल्टर हो गया, नोटिस करिए। और आपके सामने दो बाय डिफॉल्टर, एक सिक्वेंशियल बाय डिफॉल्टर है, इंडिको बाय डिफॉल्टर है, और इसी की वजह से नोटिस करिए आपके 10 स्टेप्स हैं, क्योंकि नंबर ऑफ एलिमेंट कितने, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, बारह एलिमेंट में दो बाय डिफॉल्टर होने की वजह से दस स्टेप्स बने। एक बाय डिफॉल्टर आपका सिक्वेंशियल है और एक बाय डिफॉल्टर आपका कौन है? इंडिको, जिसकी वजह से दो स्टेप्स आपके कम हो गए और यही रीजन है दस स्टेप बनने का। तो ध्यान रखिए बारह एलिमेंट में जितने बाय डिफॉल्टर होंगे उतने स्टेप्स कम हो जाएंगे। अगर चार बाय डिफॉल्टर होते तो आठ स्टेप्स बनते, आपके सामने दो ही बाय डिफॉल्टर है तो ये इंडिकेशन है दस स्टेप्स बने। अब इसके ऊपर हमें ये जज करना है कि इसमें लॉजिक क्या हुआ है, क्योंकि लॉजिक अभी आपको पता नहीं है। नोटिस करिए, सबसे पहले देखते हैं बावन आया, फिर डिक्शनरी है, फिर पैंतीस है, फिर तिरसठ है, फिर तिरासी है। अब इस बात को समझते हैं कि लॉजिक हुआ कैसे। देखिए बावन अगर मैं इसको ऐड करूं, देखिए फिफ्टी टू थर्टी फाइव है, असेंडिंग डिसेंडिंग में तो नहीं लगेगा, ये आपको पता है, आई होप समझ में आ चुका है। यहां पर ऐड करने पे सेवन आता है, यहां पर देखिए, फिर ऐड करने पर एट आता है, नोटिस करिए, फिर ऐड करने पे नाइन आता है, फिर ऐड करने पर आठ हो तीन, नोटिस करिए ग्यारह आता है, आई होप समझ में आ रहा है, इलेवन आ रहा है, फिर कौन आ रहा है, बारह आ रहा है, फिर कौन आ रहा है, चौदह आ रहा है। तो ये नंबर्स की वैल्यू समझ में आ चुकी है कि उनको ऐड करा गया, ऐड करने के बाद उनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करा गया, लेकिन ऑल्टरनेटिव ऑर्डर में, एक नंबर फिर अल्फाबेट, फिर नंबर फिर अल्फाबेट, ये क्लियर हो गया। अब अगर इसमें मैं देखूं तो dictionary, prepare, at, sequential, tuner, indigo में अगर हम बहुत ध्यान से देखें तो डिक्शनरी ऑर्डर तो नहीं हुआ, क्योंकि अगर आप डिक्शनरी ऑर्डर चलेंगे तो सबसे पहले ए आना चाहिए था, नंबर ऑफ एलिमेंट चलेंगे तो भी नहीं हुआ है, असेंडिंग डिसेंडिंग भी नहीं हुआ है। लेकिन इसमें हुआ क्या है, देखिए लास्ट एलिमेंट को देखिए, वाई है, सबसे पहले वाई सबसे बड़ा, फिर नोटिस करिए ई आ रहा है सबसे छोटा, सबसे बड़ा कौन है वाई, सबसे छोटा कौन है ई, लास्ट एलिमेंट का बड़ा फिर छोटा, फिर लास्ट एलिमेंट कौन है टी सबसे बड़ा, फिर कौन है लास्ट एलिमेंट एल सबसे छोटा, फिर लास्ट एलिमेंट कौन है आर सबसे बड़ा, और फिर कौन है छोटा कौन है ओ होगा। तो नोटिस करिए लास्ट वेरिएबल को बड़ा फिर छोटा फिर बड़ा फिर छोटा, इस ऑर्डर में अरेंज करा गया है और आपके सामने पूरा क्वेश्चन आ गया। तो आई होप समझ में आएगा कि किस तरह से क्वेश्चन को बैलेंस करा गया और पूरा बनाया गया। लॉजिक मैं आपके सामने यहाँ पे लिख भी देता हूँ, आपके सामने लॉजिक आ भी जाएगा कि नंबर्स में क्या हुआ, sum of the digit and place the ascending order, notice करिए। फिर अल्फाबेट्स में क्या हुआ, last letter arrange alternative order like the bigger then smaller, इस तरह से अरेंजमेंट हुआ है। अब देखिए आपके सामने ये क्वेश्चन क्लियर हो चुका है, जल्दी से आते हैं इसके पार्ट पे, ये एग्जाम्पल पार्ट क्लियर हो चुका है, इसका क्वेश्चन पार्ट आने जा रहा है। अब देखिए क्वेश्चन पार्ट आपके सामने आ चुका है, तो जल्दी से इसकी नंबरिंग करते हैं। नंबरिंग कैसे करना है, देखिए बहुत ध्यान समझिएगा। सबसे पहले हमें जो इनकी वैल्यूज हैं नंबर्स, उनको ऐड कर कर यहाँ पे लिख लेते हैं। कितना आएगा, फिफ्टीन आएगा, अच्छी बात है। नेक्स्ट पार्ट में देखिए नाइन और टू कितना होगा, इलेवन आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नोटिस करिए एट और सिक्स कितना होगा, फोर्टीन आएगा। नेक्स्ट कितना आएगा, आठ और चार कितना होगा, बारह आएगा, और आठ आठ कितना आएगा, सोलह आएगा। तो नंबर वैल्यू को मैंने ऐड करने के बाद लिख दिया।
अब देखिए जो नंबर वैल्यू सबसे छोटी होगी उसको हमें सबसे पहले पिक करना है। तो और उसके बाद अल्फाबेट्स में याद रखिएगा लास्ट एलिमेंट को ही फोकस करना है और एक बार सबसे बड़ा फिर सबसे छोटा, इस तरह से आपको पिक करना है। अब नोटिस करिएगा दो बार टी आ रहा है तो बड़ा छोटा कैसे पता लगाएंगे, टी के बाद कौन आ रहा है, एस, तो टी एस को हम बड़ा मानेंगे, ये ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले किसको पिक करना है, कि नंबर में 92 आएगा तो उसको हम देंगे नंबर 1। ऐसा क्यों? क्योंकि उसके नीचे 11 आ रहा है, 9 और 2 11 होता है, ये ध्यान रखिएगा, नंबर 1 हो गया। अब हमें क्या करना है, अल्फाबेट को लेना है, वो भी लास्ट वेरिएबल के हिसाब से, लास्ट वेरिएबल। तो लास्ट वेरिएबल देखिए टी आता है और टी के पहले एस आ रहा है, दैट मींस कि चीपेस्ट मतलब हम इसको नंबर 2 देंगे। तो 92 उसके बाद चीपेस्ट नंबर 2 आ जाएगा, ये भी ध्यान हो जाएगा। अब इसके बाद देखते हैं नंबर की बारी आएगी तो नंबर हमें छोटा लेना है। नंबर छोटा कौन है, 48 है, तो हम इसको देंगे नंबर 3। नोटिस करिए सिर्फ नंबरिंग करना, एक बार नंबरिंग आपको समझ में आ गई तो हर क्वेश्चन आपकी मुट्ठी में है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए अगर नंबर हो गया तो नंबर के बाद हमें अल्फाबेट लेना है और अल्फाबेट इस बार छोटा लेना है। अल्फाबेट में एक बार आपको अल्फाबेट बड़ा लेना होता है, फिर देन अल्फाबेट छोटा लेना है। तो इस बार अल्फाबेट छोटा लेना है। अब ये बताइए जी डी एल टी में छोटा आपका कौन है, ये डायमंड आपको छोटा मिलेगा, दैट मीन्स इसको नंबर देंगे 4। अब कई बार स्टूडेंट कहता है सर प्लस क्यों नहीं आ रहा, देखिए नोटिस करिए जिसके पहले कोई ना हो उसको प्लस का साइन देते हैं। अभी आपके सामने डायमंड आ चुका है, डायमंड के पहले बहुत सारे लोग हैं इसलिए इसको नया नंबर देंगे। अब जैसे ही आपका अल्फाबेट कंप्लीट हुआ, अब नंबर को पिक करना है, तो नंबर कौन आएगा, 86 आएगा। और जब 86 को हम पिक करेंगे तो उसको नंबर कितना देंगे, आपके सामने 5 देंगे। अब देखिए नंबर हो चुका, अब अल्फाबेट की बारी आई और अल्फाबेट इस बार क्या लेना है, बड़ा लेना है आपको। तो बड़ा अल्फाबेट अगर आपको पिक करना है तो ये बताइए जी टी और एल में बड़ा कौन है, बैटिंग मिलेगा, तो इसको कितना नंबर देंगे, 6 दे देंगे। अब नेक्स्ट में पार्ट में आते हैं, नंबर आएगा, तो नंबर में 87 और 86 में कौन आना चाहिए, 87 आना चाहिए। ऐसा क्यों कह रहा हूं, देखिए 16 बड़ा है 15 से, तो 15 को पहले हमें पिक करना पड़ेगा। अब इसको, अब देखिए 15 से पहले भी आपके सामने शॉपिंग है, दैट्स वाई हम इसको नंबर देंगे 7। यहाँ, यहां तक क्लियर हो चुका है। अब जरा ध्यान से देखते हैं। अब देखिए आपके सामने शॉपिंग और एनिमल में ये जज करना है कि हमें छोटा पिक करना था कि बड़ा पिक करना था। अगर ये चीज अगर आप भूल भी गए हैं तो इसको आप देख सकते हो, सिक्स्थ वाला किसको दिया था, बड़ा दिया था, दैट मीन्स इस बार हमें छोटा पिक करना है। और जैसे ही हमें छोटा पिक करना है तो जी और एल में छोटा जी होता है। देखिए जैसे ही बारी आई शॉपिंग की, नोटिस करिए शॉपिंग ही मेन वर्ड था। अब यहां जैसे ही शॉपिंग की बारी आएगी तो शॉपिंग से पहले कोई नहीं है, इसलिए हम इसको क्या देंगे, 7 प्लस। अब देखिए इसको मिलना था 8, लेकिन क्यों 8 नहीं मिला, क्योंकि इसके पहले कोई नहीं है, दैट्स वाई बाय डिफॉल्टर है, बाय डिफॉल्टर को हम 7 प्लस देंगे। अब जैसे ही अल्फाबेट खत्म हुआ आपका नंबर आएगा, तो नंबर देखिए 88 बचा हुआ है, लास्ट है, इसको कितना देंगे, 8 देंगे।
और लास्ट में कौन आ रहा है, एनिमल आ रहा है। एनिमल को कितना देंगे, अब नोटिस करिए एट प्लस देंगे, क्योंकि उसके पहले भी कोई नहीं होगा। जैसे ही हम एनिमल की बात करेंगे, एनिमल के पहले भी कोई नहीं है तो एट प्लस। अब नंबरिंग पूरी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं वो समझिए। देखिए अगर स्टेप नंबर टू बोला जाएगा तो आपको यहाँ वन लिखना है, टू लिखना है बस, और जो बच गए उनको एज इट इज रख देना है। कौन बच गया, सेवन प्लस, फिर सेवन, फिर फोर, फिर कौन बच गया सिक्स, फिर फाइव, फिर एट प्लस, फिर थ्री, फिर एट। इस तरह से अरेंज होगा। मतलब स्टेप टू में वन और टू को आपने रखा, बाकी सारे एलिमेंट्स को आपने एज इट इज पिक करा, कोई चेंज नहीं करा। That mean seven plus seven, four, six, five, eight plus, three और एट एज इट इज रहेंगे, ये ध्यान रखना होता है। अब जैसे आपसे पूछा जा रहा है फोर्थ स्टेप, तो फोर्थ स्टेप को कैसे लिखना है, देखिए सबसे पहले वन आएगा, यहाँ पे वन लिखा, फिर टू लिखा, फिर थ्री लिखा, फिर फोर लिखा। चार एलिमेंट को एडजस्ट कर लिया। अब चार एलिमेंट को एडजस्ट करने के बाद जो एलिमेंट बच जाएंगे उनको हम एज इट इज लिखेंगे, सेवन प्लस सेवन, फिर देखिए चार जा चुका है इसलिए सिक्स, फिर फाइव, फिर एट प्लस और लास्ट में कौन आएगा एट। इस तरह से अरेंजमेंट होता है। तो आई होप समझ में आएगा कि कैसे मशीन इनपुट का बहुत छोटे से मेथड से समझाया जा सकता है, बहुत बड़े क्वेश्चन को भी बहुत आसानी से करा जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। अब नोटिस करिए इसका पूरा लॉजिक आपके सामने लिखा हुआ है कि नंबर्स को sum of the digit and place the ascending order, और फिर अल्फाबेट के बारे में बताया last letter arrange in alternative order like the bigger then smaller. और ये रहा इसका पूरा पार्ट जो हम लोगों ने अभी सीख लिया था। अब जल्दी से आते हैं नेक्स्ट पार्ट में। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है और ये इसका एक्सप्लेनेशन है, आप देख सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया, which of the following step will be the last but one step of the given. Notice करिए लास्ट बट वन का मतलब होता है सेकंड लास्ट। दैट मींस हमसे ये पूछना जा रहा है कि हमारा इसका सेकंड लास्ट स्टेप क्या होगा। देखिए टोटल आपके सामने आठ स्टेप्स बने, उन आठ स्टेप में second last step that mean seventh step पूछा जा रहा है। तो हमें करना क्या होगा, एक से लेकर सात तक हमें अरेंज करना है और एट्थ को अरेंज नहीं करना है, याद रखिएगा। तो देखिए सात तक तो अरेंज हो जाएगा, उसके बाद देखिए सेवन प्लस आएगा, फिर कौन आएगा आपका एट प्लस आएगा, और फिर कौन आएगा एट आएगा। अगर हम इसको चेक करना चाहें, लास्ट से चेक करें तो ज्यादा आसानी से हम पिक कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। सबसे लास्ट में कौन आना चाहिए, एट आना चाहिए। एट कौन है, एटी एट है। देखिए एटी एट आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा है, ये ऑप्शन खत्म हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं एट प्लस आ रहा है, एट प्लस कौन है, एनिमल है, तो देखिए सब में मैच कर रहा है। फिर कौन है, सेवन प्लस, सेवन प्लस कौन है, शॉपिंग। अब नोटिस करिए कि यहाँ पे देखिए एनिमल के बाद तुरंत आना चाहिए शॉपिंग, जब सिर्फ आपके फोर्थ ऑप्शन में गिवन है तो सेकंड और थर्ड भी कैंसिल हो गए। अब या तो फोर्थ होगा या तो नन ऑफ दीज होगा। इसको कंप्लीट करने के लिए हमें स्टार्टिंग के सेवन एलिमेंट्स को भी मैच करना पड़ेगा। देखिए वन नंबर किसको दिया था, नाइनटी टू मैच कर रहा है। सेकंड किसको दिया था, चीपेस्ट, ये भी मैच कर रहा है, नोटिस करिए। फिर थर्ड किसको दिया था हमने, फोर्टी एट मैच कर गया। फिर हमने फोर्थ किसको दिया, डायमंड मैच कर रहा है। फिफ्थ किसको दिया, एटी सिक्स मैच कर रहा है। सिक्स किसको दिया, बैट दिया, वो भी मैच कर गया।
और उसके बाद देखते हैं 87, 87 को हमने क्या दिया था, सेवेंथ, तो ये भी मैच कर गया। दैट मीन्स कि fourth is the right answer, confirm answer fourth होगा। तो आई होप समझ में आया होगा कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और ये शॉर्टकट है क्या नंबरिंग मेथड, जिसके ऊपर आप हर क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए हम लोग इतना ही रख रहे हैं, इसके आगे का पार्ट जो भी होगा वो हम लोग अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you, thank you to all.